कैसे हो बडीज, आ गए? अब सोच रहे होंगे सर जाते जाते भी सर आप ना हमें वीडियो बना के दे गए और हमारी टेंशन बढ़ा गए, पर जी वीडियो यार वो जरूरी है। अब कुछ ही देर रह गई है न्यू ईयर होने पे, ये बात सबको पता है। आपके डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स होंगे, पार्टी के प्लान्स होंगे, कहीं जाने के प्लान्स होंगे, पर कितने लोग हैं जो एक्चुअल में ये प्लान बना रहे हैं कि अगले साल करना क्या है। ठीक है, बहुत से लोग अब तक ये सोच रहे होंगे सर NEET बहुत मुश्किल है, नहीं हो पाएगा, कैसे करेंगे, महीने कम हैं सर, हमसे नहीं होगा। पर भाई देखो, एक बात हमेशा याद रखना, मजबूत होने में मजबूत होने में मजा तभी है, मजबूत होने पे मजा तभी है जब सारी दुनिया तुम्हें कमजोर करने पे तुली हो। इसका मतलब समझ रहे हो? इसका मतलब एक बहुत सिंपल सा है कि यार सिंपल सी बात है कि लाइफ में बहुत डिफिकल्ट चैलेंजेस है, बहुत डिफिकल्ट। अगर आसान चैलेंज को ही तुम्हें पार करना है तो वो चैलेंज कहाँ हुआ? बात समझो, वो चैलेंज है ही नहीं। तो एक सिंपल सी बात समझने वाली ये है कि अगर तुम अपने लिए कोई भी टारगेट आज रात में या कल सुबह रेजोल्यूशन, टारगेट, गोल सेट करने वाले हो, तो कुछ ऐसा करो कि जो तुम्हें खुद डिफिकल्ट लगे। ठीक है, खुद तुम्हें डिफिकल्ट लगे। तो तुम इजी टारगेट सेट कर रहे हो मतलब तुम अपने साथ ही धोखा कर रहे हो। तो दुनिया में एक चीज मान के चलने वाली है, डिफिकल्ट नाम की कोई चीज होती नहीं है। मैंने कई बार लेक्चर्स में अपने बोला है, कोई चीज अगर डिफिकल्ट है किसी के लिए तो किसी के लिए वही चीज आसान है। ठीक है, आप हो सकता आज किसी चीज से हार मान गए हो, पर जरूरी नहीं है कि वो चीज आपको रोज हराती रहे, रोज हराती रहे। ठीक है, इसी चीज पे मैं बताता हूं, मुझे एक मस्त सी शायरी मान लो या कोट मान लो याद है, मैं आपको सुनाता हूं। कुछ पाने का जुनून है, कुछ पाने का जुनून है, इसलिए मैं रोज कोशिश करता हूं। बोलो, कुछ पाने का जुनून है इसलिए मैं रोज कोशिश करता हूं। एक रास्ता बंद होता है तो हर सुबह उठकर मैं नए रास्ते की खोज करता हूं। एक रास्ता बंद होता है तो मैं हर सुबह उठ के नए रास्ते की खोज करता हूं। इसका क्या मतलब है? बहुत प्यारी लाइन है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है आज मुझे कोई चीज डिफिकल्ट लग रही है, माइट बी पॉसिबल आज मुझे कोई न्यूमेरिकल ही डिफिकल्ट लग गया, कोई चैप्टर ही टफ लग गया। टफ नहीं है, टफ तो वो चैप्टर तब है बड़ी कि जब दुनिया में कोई वो चैप्टर ना कर पा रहा हो। इसका मतलब वो चैप्टर टफ नहीं है, आपसे आज नहीं हुआ कल फिर करके देखो कैसे नहीं होगा। और अगर आप अब मन में ये सोच रहे हो सर आप तो बस देखो सर ज्ञान दे गए, ठीक है, खुद करना हो तो पता चले। तो बड़ी हमने भी किया है, हमने भी किया है, हमें भी सोचो जो इस कंडीशन पे आप अभी बैठे हो ना, करेंटली आप अभी बैठे हो, इस सिचुएशन में कभी हम भी हुआ करते थे, हम भी उस फेज से निकल के आए हैं और हमने रिजल्ट्स पाए हैं। ऐसा नहीं कि हमने रिजल्ट्स नहीं पाए और हम आके आपको दुनिया भर की बकवास करके चले गए और आप सोच रहे हो सर को तो बस बोलना है, करना तो हमें नहीं। करना क्या है, हमने भी वो चीजें की हैं और कुछ चीजें हमने की हैं। तो अगर हमने 100 चीजें ठानी थी कि हम ये करेंगे तो 80 में हम भी सक्सेस हमने प्राप्त की है, 20 चीजें ऐसी थी जिनमें हम सक्सेस नहीं प्राप्त कर पाए। तो आप 100% तो एफिशिएंट हो नहीं सकते। आप साइंस के स्टूडेंट हो, आप जानते हो 100% तो आप एफिशिएंट हो नहीं सकते, पर एक्चुअल में अगर आप 80% भी एफिशिएंसी ले आए तो काम हो गया। एफिशिएंसी कैसे आएगी? अब आप बोलोगे सर ये बात तो समझ में आ गई, एफिशिएंसी कैसे आएगी? तो एफिशिएंसी के लिए मैं बताता हूं जो मैं मेरे सबसे चार फेवरेट पॉइंट हैं, अगर आपने फॉलो कर लिए अगले 5 महीने तो मैं बोल सकता हूं 2022 जो कुछ देर में आने वाला है 2022, ये आपका one of the best year होगा, क्योंकि आप अपनी लाइफ का वो अचीवमेंट ले चुके होगे, मतलब आप अपनी लाइफ का NEET निकाल चुके होगे, या कोई जेई का बच्चा देख रहा है तो जेई निकाल चुका होगा, यूपीएससी देख रहा है तो यूपीएससी निकाल चुका होगा। मतलब ये चीज सबके लिए ही फॉलो होती है और आप वो अचीवमेंट ले चुके होगे जो अचीवमेंट आप हमेशा जिसके बारे में सोचते हो, ठीक है। तो बेसिकली आपका पहला टफेस्ट चैनल जो चैलेंज है वो पास हो जाएगा। अब आप सोचोगे सर ऐसा क्या है, आप क्या बताने वाले हो? तो देखो मैं आपको चार चीजें बहुत सिंपल तरीके से बताता हूं, अगर आपने अपनी लाइफ में फॉलो कर ली इस साल केवल इन 5 महीने NEET के पेपर आने तक, तो मैं आपको लिटरली बता रहा हूं कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आपको परेशान करे। तो सबसे पहली चीज क्या है? सबसे पहली चीज है कि आपका जो प्लान है या आपकी जो थिंकिंग है वो ही बड़ी होनी चाहिए। क्या मतलब है इसका? थिंकिंग बड़ी होने क्या मतलब है सर? थिंकिंग बड़ी होने का मतलब है कि ऐसा नहीं आप सोचो यार एक हफ्ते में ना एक चैप्टर केमिस्ट्री का पूरा कर लेते हैं, बस इतने में जिंदगी स्वर्ग है सर, हमें और क्या चाहिए। नहीं भाई, जब आप प्लान करोगे कि हम एक हफ्ते में 3 चैप्टर केमिस्ट्री खत्म करेंगे, तब आप कहीं जाके 2 या 1.5 खत्म कर पाओगे। पहले तो सोच बड़ी रखो, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं हमेशा ही 1.5 और 2 ही कर रहे हो, पहले तो सोच बड़ी करो ना कि भाई हम 3 करेंगे, और जब आप 3 करने की मेहनत से लगोगे तब जाके आप कहीं 2 कर पाओगे। आप लगते ही 1 करने की मेहनत से हो कि हम 1 कर लेंगे और हमारा भला हो जाएगा, हम गंगा नहा लेंगे। नहीं भाई, 3 की सोचोगे तब जाके कहीं 1, 1.5, 2 कर पाओगे। बिल्कुल ही ढीले हो गए तो 1 तो करोगे ही, थोड़ा सा एफिशिएंसी बढ़िया रही, 60-70% दो कर जाओगे। और अगर आप बिल्कुल लगन से करके ले गए, जिसको कहते हैं कोई चीज इंपॉसिबल नहीं है, तो आप तीन भी कर सकते हो। तो ये अगर तक प्लान नहीं बनाओगे, अपने आप को खुद के चैलेंजेस नहीं दोगे, कुछ नहीं होगा। तो पहला पॉइंट याद रखना है, थिंकिंग आपकी हमेशा बड़ी होनी चाहिए। दूसरी बात करते हैं, दूसरा क्या है? दूसरा है हमारा कि जो भी हम काम करने वाले हैं उसके लिए एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए। मतलब क्या है, आप अगर कोई भी चीज कर रहे हो तो उसके लिए एक प्रॉपर क्या करो, प्लानिंग करो। Planning is very important. अब क्लियर प्लानिंग का मतलब क्या है? क्लियर प्लानिंग का मतलब है, एक तारीख है, एक तारीख, चलो नया साल है, मैं अपने दोस्तों से मिलूंगा, उनको विश करूंगा, तो आज मैं एक टाइम निकालता हूं, पांच से सात बजे तक मैं अपने दोस्तों से मिलूंगा। मींस पांच से सात ही मिलूंगा। कि दोस्त ने कहा चल भाई आज तो न्यू ईयर, आज मत पढ़, कल से पढ़ना, थोड़ा घूम के आते हैं। नहीं, प्लानिंग क्लियर है, ये करना है तो करना है। दूसरी चीज कि उम्मीद की बैच को हमेशा फॉलो करते रहना है तो करना है। ऐसा नहीं है कि आप चार दिन बाद आए बोले सर उम्मीद नहीं, मैं सोच रहा हूं सर एक वो वाला बैच भी कर लूं फॉलो, कर सकते हो, पर उसकी प्लानिंग क्लियर होनी चाहिए कि मैं इन्हीं बैचेस में पढ़ूंगा। मैं नहीं कह रहा हूं केमिस्ट्री आपको मुझसे पसंद आए, आपको जिससे पसंद आए, पर उसको पकड़ लो ना भाई। प्लान्स तो क्लियर रखो, यानी रास्ते में बीच में कोई और टीचर पकड़ लिया तो अपना टीचर पकड़ लो और हमेशा उसके साथ लगे रहो और अपने प्लान्स क्लियर रखो। और प्लान्स क्लियर रखने में मतलब है कि आपको NEET 2022 निकालना है, मतलब NEET 2022 ही निकालना है, 23 की मत सोचना चालू कर दो। और उसके बाद ये नहीं कि NEET नहीं निकला तो ये कर लेंगे वो कर लेंगे, ये सब सोचना ही नहीं है, ये सब बात की बातें हैं। प्लान क्लियर होगा तभी रास्ता साफ होगा, सीधी सी बात समझ लो। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे मेरा फेवरेट पॉइंट, ध्यान समझना इस चीज को कि कभी भी कभी भी इस पॉइंट्स को अगर आपने दूर किया अपने से तो आपसे कुछ नहीं होगा, ये बात भी याद रखने वाली है। ये क्या है? Use law of attraction. आप सोचोगे सर केमिस्ट्री में लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़ाते हो सर, ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे कहाँ आ गए? भाई मेरे, जो चीज के लिए आप तैयारी कर रहे हो, अपना गोल सेट किया है, अगर आपको उससे प्यार नहीं है ना तो आप सब केवल बकवास कर रहे हो, आप कभी उससे निकाल ही नहीं पाओगे। कहने का मतलब है आपका टारगेट NEET 2022 है, पर आपका प्यार ही नहीं है NEET 2022, अट्रैक्शन ही नहीं है, तो कुछ नहीं होगा। जाओ चुपके से बैठो घर में, कुछ और सोचो, नहीं होगा। बहुत सीरियस नोट बोल रहा हूं, नहीं होगा भाई। एक चीज सोचो आप, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप लड़के हो तो किसी लड़की पे क्रश होगा, लड़की हो तो किसी लड़के पे क्रश होगा। मान लो वो आपका सच्चा प्यार ही है, सच्चा प्यार है, आप लोग का चलो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड भी हो गए, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, या फिर मेन बात करते हैं प्रैक्टिकल बात, मम्मी पापा हैं घर में, ठीक है, मम्मी पापा इतने सालों साथ हैं, उनकी शादी हो गई, दोनों में आपस में प्यार है।
दिन में रोजाना लड़ाइयां भी होती होंगी थोड़ी बहुत, पापा मम्मी चिल्लाते होंगे, मम्मी पापा चिल्लाते होंगे, पर इसका मतलब क्या है एक दूसरे को छोड़ देते हैं क्या वो, या कहीं चले जाते हैं? ऐसा कुछ तो नहीं होता ना। वैसे अगर आपको किसी से प्यार है, वो चीज आप इजीली छोड़ देते हो क्या? वो चीज आपको परेशान करे, नहीं मिले, नहीं मिलने पर आप उसको पाने की और मेहनत करते हो। लड़के तो मोटरसाइकिल उठा के, स्कूटी उठा के सड़कों में घूमना चालू करते हैं दिन भर, तो उसके लिए आप और मेहनत करते हो। क्यों मेहनत कर रहे हो? क्योंकि आपको उससे अट्रैक्शन है। अगर उस चीज से आपको अट्रैक्शन ही नहीं है तो आप उसको कभी पा ही नहीं पाओगे। क्यों? आप आज एक बार आपके लाइफ में टेंशन आई, आपने बोला हमसे नहीं हो पाएगा, आप चले गए। तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको यूज करना पड़ेगा। मतलब शिद्दत है मेरी कि NEET 2022 निकलना है, तो शिद्दत को पाने के लिए उससे प्यार भी करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? आई कि नहीं आई? अब चौथा और लास्ट, अगर ये आपने फॉलो कर लिया ये चारों पॉइंट्स, तो आपके नारे ही प्यारे नारे हैं। क्या है? ग्रो योर सेल्फ कॉन्फिडेंस। अब आप सोचोगे सर ये क्या है, मुझमें तो बहुत कॉन्फिडेंस है। नहीं, आप में कॉन्फिडेंस नहीं है। क्यों? कोई भी आएगा और आपको बोलेगा यार मेरी यार हवा टाइट हो गई, मुझसे तो नहीं होगा 2022। आप सोचोगे अरे यार ये तो बंदा क्लास में मुझसे अच्छे नंबर लाता है, ये मुझसे अच्छे नंबर लाता है और इसका नहीं निकल रहा तो मेरा कैसे निकलेगा। धज्जियां उड़ गई ना सेल्फ कॉन्फिडेंस की। मेरा भाई नहीं निकाल पाया तो मैं कैसे निकालूंगा, हो गई ना हवा टाइट। तो भाई मेरे सेल्फ कॉन्फिडेंस खुद पे होना चाहिए कि भाई इसका नहीं निकलना तो क्या मेरा निकलेगा ना, मेरे भाई का या बहन का नहीं निकला तो क्या मैं निकालूंगा ना। अगर एक का नहीं निकला तो फैमिली में किसी का नहीं निकलेगा क्या? ये कौन सी बात हुई भाई? तो सेल्फ कॉन्फिडेंस अपने ऊपर होना बहुत जरूरी है। ये चैप्टर मुझसे कैसे नहीं हुआ, ये चैप्टर मुझसे होके रहेगा और ये चैप्टर मैं करके रहूंगा। जब तक ये वाला कॉन्फिडेंस आप पे नहीं आएगा ना, बड़ी प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स है। और मैं गारंटी दे रहा हूं अगर आपने ये चारों लॉ फॉलो कर लिए तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी जो आपको परेशान कर सके। और अगर आपका 2022 में सिलेक्शन होना है तो इन्हीं चारों पॉइंट की वजह से होगा जो हमने यहाँ पे लिखे हैं। मार्क कर लो इन चारों पॉइंट को। अगर ये चारों पॉइंट आपने अपनी लाइफ में प्रॉपर 2022 में नए साल में उतार लिए तो बस मामला सेट है। तो आज आखिरी बार मैं आपको ये पॉइंट्स बता रहा हूं, ठीक है, क्योंकि इसके बाद हम लग के पढ़ाई करेंगे, कोई क्लास नहीं मिस करेंगे। मैं तो नहीं करूंगा, आपकी आप जानो आप करने वाले हो कि नहीं करने वाले हो, ठीक है। नहीं करने वाले हो जाओ, मस्त रहो, कुछ और सोचो सोचो, NEET तुम्हारे लिए नहीं है। अच्छा है किसी के लिए कॉम्पिटिशन सीट ही खाली होगी। तो अगर भाई देखो करना है तो बस दो दिन के बाद मंडे से अपन इक्विलिब्रियम चैप्टर चालू कर रहे हैं। One of the most important chapter है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर साल इससे एक दो तीन क्वेश्चन तो आते ही हैं। तो ये मान के चलो कि ये चैप्टर हमें बहुत डेप्थ में जाके पढ़ना है और एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। तो आ जाओ मंडे से कमर बांध के और लग जाते हैं पढ़ाई में, ठीक है। चलो मिलते हैं बड़ी नए साल में। पुराने साल में अभी आपसे हम विदाई ले रहे हैं और अब मिलेंगे सीधा अगले साल नए साल में, और नए साल में नए जोश के साथ पढ़ाई करेंगे। NEET निकलेगी यार, कैसे नहीं निकलेगी यार, क्या बात करते हो तुम लोग, ठीक है। तो पढ़ना है लग के, कोई टाइम बर्बाद नहीं करना है। कोविड वोविड आया तो अच्छी बात ही है, अब एज ए स्टूडेंट भगवान करे ना आए, ठीक है, बहुत लाइफ का लॉस होता है, पर आपको मुसीबत में भी अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है तो आपके लिए घर से बैठ के पढ़ने का सबसे बढ़िया मौका है, पढ़ना है और लगे रहना है, ठीक है। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले साल में कल सुबह। Good bye, take care and bye bye buddies, love you all guys, love you all, stay safe, don't go outside, ठीक है। भीड़ बहुत होगी, सब लोग पागलों की तरह बाहर निकलेंगे, आप नहीं निकलो, आप उस टाइम को पढ़ाई में यूटिलाइज कर लो। चलो bye, take care, love you all guys.